विधान परिषद के बारे में बता रहे थे। 169 में क्या था? विधान क्या था भाई इसमें? विधान परिषद। लड़की लोग बताओ, वन ई गदावा बोल रहा है सब विधान परिषद। अरे घोचू, विधान मंडल। भाई विधान मंडल तो बहुत बड़ी चीज़ होती है ना, इसमें दो हिस्से होते हैं। दो हिस्से कौन कौन? विधानसभा और विधान परिषद। 169 में विधान परिषद के सृजन की चर्चा है, न कि विधान परिषद की चर्चा है। 170 में विधानसभा और 171 में विधान परिषद। विधान मंडल जो है, इसे विधान भवन भी कह सकते हैं। विधान का मतलब तो नियम कानून, नियम कानून यहीं से बनता है। ये कौन सा नियम लगा दिया तुम? हैप्पी मॉर्निंग। अरे यार, गुड मॉर्निंग के बाद हैप्पी मॉर्निंग लाया। ये सीबीएसई वाला नया नया आविष्कार करता है। अरे गधा, एगो कर रहा है गुड मॉर्निंग मैडम। जग जाओ तुम, नींद में से जगो, तुमको अभी दूसरे और ध्यान है। जग जाओ गधा कहीं का। यही होता है सुबह सुबह के क्लास में। मोबाइल हाथ में तो तुमको दूसरे ख्याल है। हाँ चलो ध्यान देते। इधर है विधानसभा, इधर है विधान परिषद। विधानसभा और विधान परिषद। चलिए अब ध्यान से समझते हैं इन दोनों में अंतर के बारे में, फिर डिटेल से बताते हैं। आर्टिकल तो समझ में आ गया, विधानसभा और विधान परिषद का। बहुत बड़ा विधानसभा हो गया। <laughs> विधान मंडल ये कानून किसके लिए बनाएगा? राज्य सरकार के लिए, यानी राज्य यानी स्टेट के लिए कानून बनाएगा। इसलिए हर स्टेट में इसका होना ज़रूरी है या नहीं है? हर स्टेट में इसका होना ज़रूरी है। एक और होता है विधानसभा, एक और होता है विधान परिषद। विधानसभा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? लेजिस्लेटिव असेंबली। और इसे क्या कहते हैं? Legislative council. Legislative council, council एक को लेजिस्लेटिव असेंबली। ये बताइए, अगर लेजिस्लेटिव असेंबली का सदस्य है तो इसे क्या कहेंगे? Member of legislative assembly, MLA कहेंगे। और अगर आप मेंबर ऑफ़ लेजिस्लेटिव काउंसिल, ये हिंदी में भी कहलाएगा विधायक। क्या कहलाएगा? विधायक। और ये क्या कहलाएगा? विधायक। क्या है? विधायक। विधायक। इस अपन, ये सब खुद नियम बनाता है नियम क्या बनाया है सुनिए ध्यान से। एक लड़का यूपीएससी की खूब अच्छे से तैयारी किया, पढ़ लिख के आईएएस बना, उसका रैंक मिलेगा पहले एसडीएम तो छोटा मोटा रैंक पे दे देता है, फिर डीएम बनाएगा। अच्छा खासा आठ दस साल तक डीएम का अनुभव हो जाएगा ना, तब ले जाके उनको देगा कौन सा, इस कौन सी निकल गया। जब डीएम वगैरह हो जाएँगे, तब उनको किसी किसी विभाग का डायरेक्ट सेक्रेटरी इतना जल्दी बना देगा। डायरेक्टर बनाएगा पहले। डायरेक्टर मतलब काम का जा वही देखिए, कोई एगो पूरा कंप्लीट डिपार्टमेंटे दे देगा। जिला तो छोटा होता है, अपने बस इसी को कंट्रोल करते रहिए। फिर वो किसी डिपार्टमेंट का, जैसे मान के चलिए शिक्षा विभाग है या आपका स्वास्थ्य विभाग है तो उसका डायरेक्टर दे देगा। तो सारा काम कौन देखता है? डायरेक्टर। और डायरेक्टर जब देगा तब उसके ऊपर आपको क्या बनाएगा? सेक्रेटरी बनाएगा। सेक्रेटरी के भी कई लेयर होते हैं सब। एक सेक्रेटरी रहेगा, उसके ऊपर सीनियर सेक्रेटरी रहेंगे वो लोग। उसके बाद आपको देगा ज्वाइंट सेक्रेटरी मुख्यमंत्री लेवल पर, और विधायक डायरेक्ट उतना लेवल का होता है। हाँ ये डायरेक्ट सेक्रेटरी लेवल के होते हैं अपने नियम बनाया है सब। इसलिए दरोगा वरोगा को तो ये सब जेब में लेके घूमता है सब। घरे बुलाएगा ये सब यहाँ पे आईपीएस वगैरह लोग को भी झाड़ देता है सब। यहाँ पे इस सब का उपाय देखिए जितना विधायक है लोग, ये किसी, इस सबको अपने आप को लगता है कि यही सब सब कुछ है। इन सब का उपाय होता है कोर्ट में। हाई कोर्ट हो गया या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गया, झाड़ दे, निकले ना ज्वाइंट सेक्रेटरी यहाँ। तो ज्वाइंट सेक्रेटरी सीनियर सेक्रेटरी को हम यहाँ लाइन में खड़ा करते हैं। तो इस कोर्ट में ना मतलब क्या ही बताया जाए, मतलब किसी अगर किसी को लगे कि बहुत उसमें अहंकार है तो कभी उसको ले चलिए कोर्ट में, <laughs> थोड़ा सब समझ में आता है, लाइन लगल रहेगा यहाँ पे। वकील झाड़ दे, हटना यार यहाँ पे। <laughs> झाड़ देते हैं तो वहाँ पे। तीन लोग का पावर बहुत ज़्यादा होता है। ये बताओ, इन लोग की इतनी सैलरी होती है, इतना ही लोग लूटता भी है, सरकारी बंगला मिला है, सरकारी गार्ड मिला है, फिर भी टोल टैक्स पे ये टोल नहीं देते हैं, डेढ़ सौ रुपया। देखिए, बात टोल टैक्स पे डेढ़ सौ रुपये की नहीं है। टोल पर इंसान जब अपना टोल देता है, कोई नहीं देता है, तो वहां इसका एहसास होता है कि ये हमसे ज्यादा मतलब इस देश का श्रेष्ठ नागरिक है, इस सबको लाइन में लगवा के लेना चाहिए। यहाँ हाँ, हमसे कई ठो लोग गुस्सिया जाते हैं, कई गो एमएलए वगैरह से मिलते हैं तो कहते हैं कि खान सर आप अपने बच्चों को हमारे प्रति जहर बो रहे हैं। हम कहे नहीं नहीं, आप जो बोए हैं उसको साफ करवा रहे हैं।
समझ में कि नहीं क्या? ये काम था लोकतंत्र के चौथे स्तंभ मीडिया का। मीडिया दूसरे का तन ढकते ढकते खुद नंगा हो गया। <laughs> इसलिए अब लोकतंत्र को बचाने की ज़िम्मेदारी शिक्षा की आ गई है और शिक्षित लोग ही इसे बचा सकते हैं यहाँ पर। तो आप बताइए, ये 200 का टोल देने की इनकी हैसियत नहीं है है, लेकिन हाँ गाड़ी निकालेंगे यहाँ पर। इन सबको तो एक्स्ट्रा जीएसटी लगाना चाहिए। है कि नहीं? अट्ठाईस का इन सब स्पेशल जीएसटी चालीस परसेंट हो। इन लोग के पास काफ़ी ज़्यादा पावर होता है। मिसयूज भी बहुत ज़्यादा करते हैं लोग यहाँ पर। अजय अभी डिज़ाइन क्या करेंगे लोग, जिसमें सबसे बड़ा रीजन क्या है कि जातिगत समीकरण होता है। इस जाति का इंसान उसी जाति को वोट देगा। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, आपको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ आपके खुद के जाति वाला कहलाएगा, दूसरा नहीं कर पाएगा। यहाँ पे आपके देखिए, एक कुल्हाड़ी होती है, एक दीमक होता है, ये दोनों में अंतर होता है। कुल्हाड़ी से जब किसी पेड़ को काटते हैं तो पूरी दुनिया देखती है कि कुल्हाड़ी से पेड़ काटा, और पेड़ गिर जाता है ना, बावजूद पेड़ काम लायक बच जाता है, उसका बेंच बना सकते हैं, चौकी बना सकते हैं। लेकिन एक दीमक होता है, वो दीमक पेड़ में लग जाएगा, किसी को दिखेगा भी नहीं, और धीरे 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 पेड़ को गिरा देगा। पेड़ गिरने के बाद कोनो काम लायक ना बचेगा। ये सब दीमक होता है सब। समझ में आ गया कि नहीं? आपके जाति धर्म वाले केवल तब काम आएँगे आपके जब आप मार करिएगा तब। आप कपार फोड़ लीजिए, देखिए आपके जात वाला, आपके समाज वाला सब आ जाएगा। लेकिन अगर आपको पढ़ने के लिए ज़रूरत है पैसे की, जरा मांग के देखिए अपनी जाति समाज, नहीं देगा वो, कुछ ना देने वाला है यहाँ पर। तो ये सब चीजों से थोड़ा बच के रहना चाहिए। खैर ये लोग ने पूरी सिस्टम में उसी तरह बना के रख दिया कि इन के आगे हम लोग बताएँगे तो हम ही लोग बकलोल हो जाएँगे। <laughs> तो दोनों में अंतर समझ आ गया। देखिए ये कुछ ही काम का नहीं होता है, ये फालतू बस पैसा लूटने के लिए रख दिया गया, एकदम टू द पॉइंट बात बताते हैं। ये इसकी चुनाव कौन करता है? जनता करता है। ये दोनों में वैसा ही संबंध है जैसे लोकसभा और राज्यसभा। यहाँ विधानसभा जो होता है इसकी चर्चा किस आर्टिकल में भाई? 170 और विधान परिषद 171, 171। देखिए इसका जनता चुनाव करती है, अतः इसे प्रत्यक्ष सदन कहते हैं या फिर इसे जनता का सदन कहते हैं, जनता का सदन कहते हैं। इसका जनता चुनाव नहीं करती है, इसे अप्रत्यक्ष सदन, इनडायरेक्ट हाउस कहते हैं, अप्रत्यक्ष सदन, या इसे शिक्षित लोगों का सदन कहते हैं, शिक्षित लोगों का सदन। एक्चुअली इसमें क्या होता है कि एजु टीचर्स के लिए और स्टूडेंट के लिए कोटा बना होता है, तो टीचर भी शिक्षित होता है, स्टूडेंट भी शिक्षित होता है, तो इसलिए इसे शिक्षित लोगों का क्या कहते हैं, सदन कहा जाता है। इसमें जाने के लिए आयु होनी चाहिए 25 साल, अतः इसे युवाओं का सदन कहते हैं। इसमें जाने के लिए आयु होनी चाहिए 30 साल, अतः इसे बूढ़ों का सदन कहते हैं, ओल्ड लोग। 30 साल मतलब इसके तुलना में बूढ़ा यहाँ पर 30 साल का होता है। यहाँ पे समझ में आ गया दोनों में अंतर क्या होता है? ये बताइए, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? विधान परिषद के। यहाँ देखिए लोकसभा में तो देश में रहते हैं, तो किसके प्रति उत्तरदायी होती है? विधानसभा। आप मंत्री इधर से भी मंत्री हो सकता है, लेकिन मंत्री बनने के बाद बैठेगा कहाँ? हाँ, विधानसभा में ही बैठेगा। जैसे बिहार में देखेंगे तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या है? एमएलसी है। विधान लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी विधान परिषद के सदस्य लेकिन बैठते कहाँ है? स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे भी विधान परिषद। तो अलग अलग जगहों पे ये सब सिस्टम होता है। मत्स्य विभाग के मंत्री मुकेश सहनी, वो भी क्या है? एमएलसी। बैठते किधर है? विधानसभा। लेकिन वोटिंग डालने किधर आएँगे? अपने सदन में। तो जिधर मंत्री बैठता है, जनता सवाल उधर से ही पूछेगी। अतः इसे हम लोग प्रथम सदन कहते हैं। कौन सा सदन? प्रथम सदन। ये कौन सा सदन है? प्रथम सदन। क्योंकि इधर ही क्या बनता है? मंत्री बैठता है। प्रथम सदन क्यों कहते हैं? क्योंकि मंत्री इसी साइड बैठता है। इसे हम द्वितीय सदन कहते हैं, क्योंकि इधर मंत्री नहीं बैठता है। मंत्री इधर नहीं बैठता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं। इसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पाँच साल। कितने साल? पाँच साल। इसका कार्यकाल छह साल। एमएलसी का कार्यकाल छह साल होता है। ये पाँच साल तभी रह सकता है जब किसी एक ही पार्टी के पास यह पाँच साल तभी पूरा कर सकते हैं कि जब इसमें किसी एक ही पार्टी के पास इसके टोटल सीटों के आधे से एक सीट ज़्यादा हो, जिसे हम शॉर्टकट में पूर्ण बहुमत कहते हैं। तो यहाँ पाँच साल तभी पूरा कर सकते हैं जब आपके पास क्या हो, पूर्ण बहुमत। नहीं, अगर आपके पास पूर्ण बहुमत नहीं है तो आप अपने दोस्तों से क्या करिए मतलब अपने सहयोगी पार्टियों को मिलाकर एक गठबंधन बनाइए और ज्वाइंट रूप से जाके राज्यपाल को कहिए कि हम सब की विचारधाराएँ एक जैसी हैं, हम सब का मिलाकर वोट जो हो रहा है वो बहुमत हो रहा है, अतः हमारा पाँच साल कार्यकाल चलने दिया जाए। तो पाँच साल कार्यकाल चलता है, लेकिन बीच में अगर हट कोई साथ छोड़ दे उसमें और वह पूर्ण बहुमत को कम कर दे तो सरकार क्या हो जाती है, गिर जाती है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? सरकार गिर सकती है। अतः यह भंग हो सकता है कि नहीं? इधर सरकार बनबे नहीं करता है तो भंग होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। यहाँ सरकार बनता है क्या? तो जब सरकार ही नहीं बनता तो भंग होने की क्या सवाल? नहीं समझते हैं। नहीं समझा। समझ गए लोग? क्या समझे लोग? मतलब यहाँ सरकारें नहीं बनती है इस आधार पर तो सरकार गिरेगी कैसे? नहीं समझा सब। जैसे अब कोई टकला है वो कंघी खरीद के क्या करेगा उसके? हाँ अब है ही नहीं है यहाँ पर, इसमें कभी हो ही नहीं सकता। ये ऑलरेडी सरकार, इधर सरकार का वैल्यू है ही नहीं है सरकार, तो सरकार आए चाहे जाए, इसे को कोई मतलब नहीं। बस पैसा दे के दो करोड़ एमएलसी हो गए हैं, इधर से निकाले <laughs> इधर से करें, यही सब तो मेन काम रहता है। ये सब का भी वही काम रहता है, ज्यादा डेवलपमेंट नहीं होता। वरना अगर अच्छा काम कोई भी करेगा ना, इतना पावर होता है इन लोग के पास कि अगर ये लोग एक बार अच्छा काम कर दे लोग ना, इतना पावर होता है अपने क्षेत्र में इन लोग के लिए कि फिर इनको घर नहीं जाना पड़ेगा किसी के वोट मांगने के लिए, इतना इन लोग के पास पावर होता है। लेकिन दिक्कत ये नहीं है कि ये करना नहीं चाहते, समस्या ये है कि ये जानते ही नहीं है।
समझ में आ गया कि नहीं? क्या हो गया जी इसको? अच्छा उसका तबीयत ठीक नहीं, जाने दो उसको। जल्दी हट जाओ। तो समझ समझ रहे हैं कि नहीं? इन लोग को, ये लोग जानता ही नहीं है कि भाई हमारे पास इतना भी पावर है। इसके लिए चाहिए शिक्षा, पढ़ा लिखा होना चाहिए उसको। बस इन लोग को कौन चाहिए आता जिता दियो और लूट तो हम। सरकार बहुत बार गिरी है सरकार में। हाँ हर राज्य में सरकार कमोबेश गिर गई है। तो आज़ादी से लेके आज तक हर राज्य में ऐसा चलते आया है। आगे बढ़ जाते हैं। देखिए, यहाँ पर ये बताइए, क्या यह पाँच साल से पहले भंग हो सकती है कि नहीं? हो सकती है। अतः यह क्या हो गया? अस्थाई। अस्थाई। ये भंग होगा। ये कभी भी भंग नहीं हो सकता है। अतः यह क्या है? अस्थाई सदन है। कैसा सदन है? अस्थाई। ये सारे के सारे गुण किसमें देखने को मिले थे? संसद में देखने को मिले। मिला था कि नहीं संसद में? संसद कानून किसके लिए बनाती है? किसके लिए? देश के लिए। संसद के कितने सदन? एक का नाम लोकसभा, एक का नाम राज्यसभा। इसका इंग्लिश हिंदी भी यही होता है। यहाँ सीबीएसई को हावी होने नहीं दिया गया। वहाँ सीबीएसई घुस गया है। विधानसभा को लेजिस्लेटिव असेंबली। ये बोलो। <laughs> यहाँ नहीं है। समझा गया? यहाँ राज्यसभा और लोकसभा। हिंदी में इंग्लिश सीबीएसई वाला भी लिखता है, राज्यसभा। खूब से खूब कहेगा तो lower house and upper house. देखिए, ये भंग हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है। भंग होने के कारण इसे कौन सा सदन कहते हैं? अस्थायी। जो चीज़ अस्थायी होता है, उसे निम्न कहते हैं। अच्छा नहीं है, निम्न है। अतः इसे कौन सा सदन कहेंगे? निम्न सदन। ऐसे कौन सा सदन कहेंगे? उच्च सदन का। कौन सा सदन? उच्च सदन। किसी को कोई दिक्कत नहीं है? देखिए, इसकी चर्चा किस आर्टिकल में है? 79 लोकसभा। लोकसभा, राज्यसभा, अस्सी। लोकसभा एक बताइए तो ये भी, ये प्रत्यक्ष सदन। देखिए, जो जो चीज़ यहाँ है, वही वही चीज़ यहाँ है। अगर आपको बहुत ज़्यादा का अंतर नहीं समझना, शॉर्टकट में समझाना है तो बस यहाँ पे एक आप अलग से भी लिख सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं लोकसभा और यहाँ लिख सकते हैं राज्यसभा। बस आर्टिकल का क्या होगा, अंतर होगा। लोकसभा जाएगा सेवन एट एटी वन और ये जाएगा एटी, बाकी विशेषताएँ सेम रहेगी। लोकसभा का भी प्रत्यक्ष सदन है, जनता चुनाव करती है, राज्यसभा भी अप्रत्यक्ष सदन है। लोकसभा में आयु 25 साल, विधानसभा में भी आयु 25 साल। ये दोनों सदन को युवाओं का सदन, इन दोनों सदन को प्रथम सदन कहते हैं क्योंकि मंत्री इधर ही बैठता है, इसी के प्रति जिम्मेदार होता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है। सर, एमएलए जनता के लिए काम करता है, एमएलसी का काम क्या होता है बताए तो आपको, पैसा कैसे लूटिएगा?
देखिए, बात समझिए, पैसा लूटना तो एक थोड़ी सी हार्ड वर्ड हो जाएगा, बट किसी भी पार्टी के लिए दो काम होते हैं। एक, अगर वो चुनाव जीत गई तो उसके दो चेहरे बनाने पड़ते हैं। एक जो जनता के सामने रह के जनता की जरूरतों को पूरा करेगा, जिसमें वो अलग अलग डिपार्टमेंट का अलग अलग मंत्री बनाएगा। दूसरा, जो पार्टी के संगठन को मज़बूत रखेगा, पार्टी को देखते रहेगा, क्योंकि अगली पार्टी है तभी इनकी सरकार है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तब हर इंसान चाहता है कि हमारे पास भी कुछ कुछ पावर हो, लेकिन पार्टी चाहती है, देखिए एक राजनेता के नजर से मंत्री का पद बड़ा नहीं है, उससे बड़ा पद है पार्टी का। अगर कोई मंत्री है और कोई पार्टी का अध्यक्ष है तो ज्यादा पावर किसके पास? पार्टी अध्यक्ष। अभी नरेंद्र मोदी बीजेपी पार्टी से प्रधानमंत्री, सबको पता है प्रधानमंत्री, लेकिन बीजेपी का अभी पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा है। दो मिनट में इनको असाइड कर देगा जेपी नड्डा, तुरंत कर देगा नरेंद्र मोदी की पार्टी के सदस्यता खत्म। लो कहाँ गए? हवा में? नहीं समझ आ गया। करेंगे क्या लिए बकलोल कहीं का, ऐसा नहीं ना, समझाने के लिए बता रहे हैं हमको। यहाँ पे जैसे अभी बिहार में नीतीश कुमार जेडीयू से, जबकि जेडीयू के अध्यक्ष ललन सिंह, ज्यादा पावर संवैधानिक हिसाब से किसके पास? पार्टी के हिसाब से वहां पर, लेकिन फेस वैल्यू किसका है? नीतीश कुमार। तो दो चीजें चलती हैं, समझ आ गया कि नहीं? अब इसी को बैलेंस रखने के लिए जो पार्टी के ज्यादा पावर वाले होते हैं ना, उनको थोड़ा सा ये अजीब लगने लगता है। मान के चलिए अब कहीं प्रधानमंत्री गए और कहीं जेपी नड्डा गए, ज्यादा वैल्यू किसको मिलेगा? जेपी नड्डा देखेगा अरे यार तू तो हमसे हमारे पावर ज्यादा है। तो ऐसे सब के लिए बैलेंस करने के लिए राज्यसभा बनाई गई है और राज्यों में बैलेंस करने के लिए एमएलसी बनाया गया। मान के चलिए कोई पार्टी का बहुत बेहतरीन कार्यकर्ता है, बहुत काम किया पार्टी के लिए, कुर्सी का इंतजाम किया, चोंगा मंगाया माइक कराने के लिए, हवा हवाई बुलाया, ई रिक्शा बुलाया, भैंस पे प्रचार कराया, पूरा जम के प्रचार किया राज्य में, पार्टी के संगठन को मजबूत किया और उसके दम पर पार्टी चुनाव जीती और उसने विधानसभा में अपनी सरकार बना ली। लेकिन उस जिस कार्यकर्ता ने ये सब कुछ किया उसको उतना आइडिया नहीं है शासन चलाने का, ना ही वो विधायक के पद पर जीत सकता है। क्योंकि देखिए फिल्म की जितनी कहानियां होती हैं वो फिल्म का डायरेक्टर डिसाइड करता है कहां कौन सा सीन लगेगा, कहां कौन सा कट लगेगा। लेकिन अगर उसी डायरेक्टर को आप फिल्म के आगे ला दीजिए तो कोई नहीं चल पाएगा। बाजीराव मस्तानी मूवी देखिए या फिर पद्मावती देखिए, कहानी कितना मतलब, अब वही संजय लीला भंसाली जिन्होंने बनाया उनको कहिए कि तू ही आके एक्टिंग करो, साइड कर देगा लोग बुढ़ऊ साइड हो समझ में आ गया कि नहीं? पूरी मूवी चौपट हो जाएगी। तो बस यही होता है। पार्टी के कार्यकर्ता जो होते हैं या पार्टी के जो मेंबर होते हैं, संगठन, समझ में आ रहा है, वह होते हैं डायरेक्टर के पद पर। और जो मंत्री उंत्री देख रहे हैं ना आप सामने, ये सब हीरो है सब। ए, निकलो यहाँ पे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कई बार ऐसा चुनाव होता है, देखते होंगे, अब जैसे यूपी में चुनाव हो रहा है, अब यूपी चूँकि बहुत बड़ा राज्य है, इसलिए जब वहाँ चुनाव होता है तो ज़्यादा फोकस रहता है। तो कई ऐसे मंत्री थे लोग जो तो पहले विधायक बनेंगे, उसके बाद मंत्री, लेकिन पाँच साल में जनता के लिए अच्छा काम नहीं किए तो पार्टी का जो डायरेक्टर वाला टीम था, यानी पार्टी के संगठन के लोग, उन्होंने कहा कि ना, इस बार इसको टिकटें नहीं देंगे, हार जाएगा, ये काम ही अच्छा नहीं किया। तो सोचिए, ज़्यादा पावर उसका कि इसका? इसका ज़्यादा पावर है। लेकिन इतना ज़रूरी ये है कि आपके पार्टी के जो संगठन का कार्यकर्ता है, वह आपके प्रति ईमानदार रहे, क्योंकि टिकट बांटने में उसका योगदान बहुत ज़्यादा होता है। वही डिसाइड करता है कि इसको कितना वोट मिलेगा, कितना नहीं मिलेगा। तो दिया, अब उसको भी कोई पद चाहिए कि नहीं चाहिए? खाली घरे नहीं ना बैठेगा तो उसी के लिए क्या बनाया गया है? एमएलसी। समझ में गया? पार्टी को एमएलसी की ज़रूरत बस दो जगह पड़ती है। कब? एक संगठन के लोगों को भी बैठाया जाए विधायक के पद पर, ताकि ये लोग भी ज्वाइंट सेक्रेटरी के पोस्ट पर रहें, पुलिस दरोगा को ऐसे साइड करें। समझ रहा है हम? यमराज द्वितीय एमएलसी। ऐसे। दूसरा, जब पार्टी को पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो पार्टी क्या करती है? एमएलसी। क्योंकि अगर आपको एमएलसी का टिकट चाहिए तो पार्टी के फंड में दो करोड़ जमा करा दीजिए। आप किसी को भी पैसा देते हैं तो आपको इनकम टैक्स देना पड़ता है। लेकिन अगर आप किसी भी राजनीतिक पार्टियों को दो करोड़ रुपए दे देते हैं या चार करोड़ देते हैं तो आपको डबल फ़ायदा, ट्रिपल फ़ायदा। पहला कि वो दो करोड़ रुपए पे आपको टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है? और बचे हुए अकाउंट पर टैक्स कम देना पड़ेगा। जैसे मान के चलिए पर टैक्स परसेंटेज है मान के चलिए पाँच लाख तक तो टैक्स नहीं है, पाँच लाख तक टैक्स नहीं है। अब कोई आदमी ने कमा लिया सात लाख, कितना कमा लिया? सात लाख, तो उस पर दो लाख पर टैक्स बनेगा कि नहीं बनेगा? अब यहीं से टैक्स चोरी होती है। वो क्या करेगा, ये सात लाख में से दो लाख किसी पार्टी वाले को दे देगा, किसी पार्टी के फंड को देगा। एक पास कितना बच गया? पाँच लाख पे टैक्स है और दो लाख पार्टी फंड को दे दिया, दे दिया। अब दो लाख पार्टी, अब पार्टी का नियम बनाया सब, इसे खुद अपना नियम बनाया सब, हमारे पास कितनों करोड़ रुपया हो जाए टैक्स ना देंगे, कितनों पैसा हो जाए टैक्स नहीं देंगे। और भारत सरकार का सीएजी इनकी जाँच नहीं कर सकता, ईडी इनकी जाँच नहीं कर सकती, कुछ करें ये। क्या कभी इस विधेयक के पारित होने के दौरान कांग्रेस, बीजेपी, फला फला पार्टियों में घमासान देखे हैं कि पारित नहीं होने देंगे? नहीं, सब मरेगा सब जब जीएसटी पारित होगी तब, माने जनता का जब होगा तब घमासान होगा। अपने साइड से पारित करा लिया।
हाँ सबका फ़ायदा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो यहाँ अब पार्टी के पास कितना चला गया? दो लाख। अब आप कहिएगा कि तभी बैला को फ़ायदा क्या हुआ? एक तो दो लाख चल गया। जो इनकम टैक्स में जाना चाहिए, वो कहाँ चला गया? पार्टी फंड में। हालाँकि इनकम टैक्स में दो लाख थोड़ी जाता। जो बढ़ा हुआ दो लाख रुपया है, उस दो लाख का दस परसेंट जाता, यानी मोटा मोटी बीस हज़ार। तो बीस हज़ार बचाने के लिए दो लाख रुपया दे दिया। तब इसका तरीका है, उसको देगा दो, अब बाद में ले लेगा कैश में। दो लाख देगा, अब बाद में कैश दे देगा, डेढ़ लाख दे दीजिए। तभी तो इसको घाटा है। घाटा नहीं है, तब वो पार्टी हमेशा उसके लिए खड़ा रहेगी। गाँव में केकरो कपार फोड़ देगा, थाना में केस होगा, तुरंत फ़ोन करेगा, विधायक जी, याद है, अक्टूबर में दिए थे। हाँ तो बोलो ना, दिए थे, क्या हुआ? वो केस लिख दिया। केस लिख दिया, लगा, फ़ोन लगाओ। फ़ोन लगाएगा थाना में, थानादार उठाएगा। हाँ सर, आज सर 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 सर, आपका आदमी है। हाँ छोड़ देते हैं। छोड़ दो रे, छोड़ दो। <laughs> खत्म हो गया। <laughs> ये सारे चीज़ें की क्या होती हैं, बेनिफिट्स। हम लोग अगर ऐसा काम किए रहते तो कभी इतना बड़ा एफआईआर नहीं हुआ था हम लोग। बारह बारह को धारा लगा के हम लोग के ऊपर एफआईआर किया गया। अगर ये सब काम किए रहते तो कभी एफआईआर होता ही नहीं हम लोग के ऊपर। समझा क्या? खुद सोचिए, प्रोटेस्ट हो रहा है केंद्र सरकार के खिलाफ। केंद्र सरकार के भी खिलाफ नहीं, केंद्र सरकार के एक डिपार्टमेंट रेलवे के, रेलवे डिपार्टमेंट का केवल एक अंग है आरआरबी, उसके खिलाफ केस कर रही है राज्य सरकार। बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाना। हाँ, तब तो पता चला यूक्रेन पर विवाद हो रहा है, हम रूस को बोल देंगे तो फिर एगो केस मत हो जाए हमरा। अरे यूक्रेन को बोला, यूक्रेन को फिर लगाओ 302, 307, 300 लाख लगा दे पूरा डकैती उकैती। समझ में आ गया कि नहीं? हाँ हाँ, हमारा चाचा अभी रूस में है। <laughs> रूस गया था पैसा मांगने, अभी वहां फंस गया लड़ाई में, कहा हमरा पहुंचा दो घरे, तीन तीन को बीवी है, एक के साथ सब विधवा हो जाएगी। यही घाटा होता है सीरीज़ कनेक्शन का, इसीलिए फिजिक्स कहता है पैरेलल कनेक्शन होना चाहिए। एक एक को सीरीज़ से सप्लाई है। <laughs> बेचारा मेरा चाचा फ्यूज करेगा वहाँ तो ये सब बेचारी आगे समझते हैं, किसी को दिक्कत? हाँ बोलिए।
नहीं बैठता। जिस राज्य में विधान परिषद नहीं है, उस राज्य बबनी का को क्या सोची है? ये क्या सोचिए पता है? इसका कहना है कि सर, जिस राज्य में विधान परिषद नहीं है तो वो राज्य में दो कमरा थोड़े है। ये सोच लिए कि जिस राज्य में विधान परिषद नहीं है, वो में हाई कमरवा में तो बैठेगा सब विधानसभा वाला। एमे कौन बैठते हो? यही ना सोच लिए। ये हम बनाएँगे काय लिए? जिस राज्य में विधान परिषद नहीं है, वो में आई दीवालवा तोड़ देगा आदमी। और पूरा चकरा के बैठेगा सर। तब से ये यही सोच रही थी। बेचारी लड़की सबको घर का मैनेजमेंट कितना अच्छा था। ये कमरा खाली क्यों रहेगा? एकदम खतरनाक सोचती है नहीं, अब समझ में आ गया? खाली नहीं रहेगा कमरा यहाँ। वो हम बनाएँगे क्या लिए? नहीं समझ में आ गया कि किसी को दिक्कत? अब मान के चलिए किसी के घर गाय भैंस नहीं है तो काय लिए खूंटा गड़ेगा वो? नहीं समझे? रहेगा तब ना खूंटा बनेगा। जैसे इसके घर तो खूंटा होगा। तुम खूंटा में बनाता है कि चौकी पे सोता है? पशु, तुम्हारा खूंटा कहाँ गया? तुमने टेडी बियर वाला बहुत नागा मारता है तुम। हाँ? चलिए अब ध्यान से समझते हैं। सर, इसमें फूल गुलदस्ता तब रखवा देंगे। रहन दो बबनी तुम। फूल गुलदस्ता रखवाएगी हमें। समझ में आ गया कि नहीं आ गया बाबू? बताइए। हाँ बोलो बाबू। अरे बकलोलवा तो नहीं तो सबको पता है छह महीना। ये तो पुराना क्वेश्चन है। बिना संसद के सदस्य बने, आप कितने दिन मंत्री रह सकते छह महीने? बिना विधान मंडल के सदस्य बने कितने दिन? छह महीने। लेकिन छह महीने के अंदर लेना पड़े। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? आगे बढ़े। क्या राष्ट्रपति के चुनाव में विधान परिषद होता है? हाँ? नहीं होता है। वो भाग नहीं लेता उसमें। विधानसभा भाग लेती है। क्या हर राज्य में विधान परिषद होना चाहिए? आप बताइए, बिहान, बिहार में विधान परिषद होना चाहिए या खत्म करना? नहीं होना चाहिए। कोई काम ही नहीं है। कोई काम नहीं है यहाँ पर इस, इस सब का। मतलब बस एक एक्स्ट्रा बर्डन लगा हुआ है उतने चीजों पर। जब हालाँकि उतना अगर हटा देंगे, बिहार में पचहत्तर को विधान परिषद है। अगर ये हट जाता है तो पचहत्तर को बंगला खाली होगा। उस बंगले पे स्कूल खड़ा कर सकते हैं, जहाँ पे अलग अलग शिक्षा दे सकते हैं अलग अलग टाइप के शिक्षा। अगर मान के चलिए किसी व्यक्ति को कंपनी में काम करने जाना है, चाइना क्यों आगे चला गया? उसके हर वर्कर को कुछ ना कुछ स्किल्ड आता है। मतलब वो ऐसा काम करेगा, आप देखते रह जाएँगे, उसका हाथ इतना फास्ट चलेगा। और हमारे इंडिया में खराबी क्या है? वो हर काम कर लेगा और कोनो में फास्ट नहीं रहेगा।
वो क्या गिट्टी उठाएगा, अभी कहेंगे दीवार जोड़ने को तो जोड़ देगा, इसे दीवार टेढ़ जोड़ देगा अजबे। तो सब चीज़ करेगा, स्किल्ड नहीं है तो काफ़ी पैसे को बचाया जा सकता है, लेकिन जिसके हाथ में नियम कानून बनाना है वही करेगा। हाँ? भीमराव अंबेडकर की विचारधारा एकदम सही थी, बस एक उसमें, उनमें जो विचारधारा थी वो गाँव पंचायत के प, के खिलाफ थे। हालाँकि पंचायत बहुत ज़रूरी है, बाकी सब चीज़ उनकी बहुत बेहतरीन थी। भीमराव अंबेडकर साहब की जो सोच थी ना, वो 200 साल आगे का बात बोलते थे, और जो उनका विरोध करते थे ना, वो 200 साल पीछे हैं। समझ आ गया? ट्रक का माल टेंपू में लोडे नहीं होता। <laughs> समझ आ गया कि नहीं? बस। अब भीमराव अंबेडकर को समझने की क्षमता सब में नहीं है। वो जो भी बातों को बोला उन्होंने, वो 100-200 साल आगे तक का सोच के बोला। आई तो जो है तू नहीं, बकलेल बकलेल भीमराव अंबेडकर पे सवाल खड़ा करता है, ये तोरा कौन चीज़ पता है? आगे बढ़े, किसी को दिक्कत नहीं। अब हम लोग चुनाव देखते हैं कि इसका चुनाव कैसे होता है। इसके चुनाव में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, पाँच साल पर एक बार चुनाव होता है। अगर सरकार पूरी तरह अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा कर दी तो उस राज्य के आप निवासी रहने चाहिए। क्या यूपी का आदमी बिहार में जाके चुनाव लड़ सकता है? छह महीना के अंदर वहाँ की निवासी ले लीजिए और आप बन जाइए वहाँ पे। निवासी बनना कोई बड़ी बात नहीं होती है। छह महीना आप कहीं रह जाते हैं तो वहाँ के अस्थायी निवासी हो जाते हैं। उसके बाद आप वहाँ पे बिजली कनेक्शन ले लीजिए, गैस कनेक्शन ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, धीरे धीरे वहाँ के क्या बन जाएँगे, निवासी। उसके बाद चुनाव लड़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है आपको। लेकिन लोकसभा के लिए तो बस भारत का नागरिक होना चाहिए, तो यहाँ तो कहीं से लड़ लेगा, कोई जरूरत ही नहीं है। भारत का नागरिक तो कहीं भी रहेंगे तो रह सकते हैं, है कि नहीं यहाँ पे? लेकिन किसी राज्य का चुनाव लड़ना भी इतना टफ नहीं होता है। उस राज्य की निवास मतलब आवासीय जिसे बोलते हैं, निवास प्रमाण, वो बहुत इजीली बन जाता है। बस आपका यहाँ कोई संपत्ति रहनी चाहिए, उस बेसिस पे बन जाएगा। बोलो, क्वेश्चन पूछ रहा है? हाँ, बकलोल कहीं अभी पूछा है कि नहीं पूछा? कह रहा है कि सर निवास प्रमाण पत्र सौ रुपये में बन जाता है, इतना सस्ता नहीं बनता है, इतना सस्ता नहीं बनता। तो बनवा लो भाई। देखिए इलेक्शन लड़ना कोई बहुत बड़ा नहीं है, इजीली बन जाते हैं सर। कुछ सस्ते में बनवा लिया है सौ रुपए में। अब उसके साथ उसे भारत का क्या होना चाहिए, नागरिक। पागल दिवालिया नहीं हो, लाभ के पद पर नहीं होना, चुनाव लड़ ले, घोटाले करने आना चाहिए, जाति धर्म में लड़ाना आना चाहिए, झूठ बोलना भाई झूठ का ही बना होना चाहिए।
आगे बढ़ जाते हैं। ये समझ में आ गया इलेक्शन का। अलग अलग राज्यों में विधानसभाओं की सीटें अलग अलग हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में 403 है, लेकिन दिक्कत तब होगा अगर किसी राज्य में विधानसभा की सीटें 600 हो जाए तब। समस्या समझिए, लोकसभा में 545 और यहाँ 600 तो किसी भी हाल में बेटे का उम्र बाप से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वरना वो नाजायज औलाद लगने लगेगा। <laughs> आप खुद सोचिए, ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो इस कंडीशन में कोई ना कोई नियम लगाना चाहिए। तो नियम लगा के रख दिया गया, किसी भी हाल में विधानसभा की सीटें 500 से ज़्यादा नहीं हो सकती। और लोकसभा में कितना है? पाँच सौ पैंतालीस। हो गया, सही है कि नहीं? अब तो विधानसभा की सीटें जो हैं वो मैक्सिमम कितनी हो सकती है? हाँ हाँ, किसी को कोई दिक्कत नहीं। विधानसभा की मैक्सिमम सीटें। अब बात करते हैं विधान परिषद में कितनी सीटें रहेंगी। इसके लिए कोई डायरेक्ट नियम नहीं है, इसके लिए कोई डायरेक्ट नहीं है। सर पाकिस्तान में भी लड़ सकते हैं चुनाव, पाकिस्तानी हो क्या तुम? क्या लिए तुम? मैं इंडिया के दूसरे देश के नागरिक को कभी भी उस देश की पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं करने दिया जाता। अब विधान परिषद के लिए डायरेक्ट नियम नहीं है, इसकी मैक्सिमम सीटों की संख्या पे डायरेक्ट नियम नहीं। हालाँकि इसमें मिनिमम 60 रखा गया, हालाँकि बहुत राज्य जैसे सिक्किम वगैरह 40 है, जनसंख्या नहीं है वहां पर, पहाड़ है आधे जगह पे, जनसंख्या ज्यादा कहाँ निवास करती है? मैदानी क्षेत्रों में, जैसे यूपी बिहार, यहाँ मैदानी क्षेत्र है, पहाड़ वाला ये नहीं है ना, बहुत ज्यादा ठंडी पड़ेगी ना बहुत ज्यादा गर्मी पड़ेगी, बाढ़ आएगा तो कंट्रोले भर रहेगा कि बस फसल खराब कर दे, सुनामी की तरह नहीं आएगा, तो यही में सब जनसंख्या बढ़ जाती है यहाँ। तो इसमें कहा गया है कि मैक्सिमम जो है वो कितनी होनी चाहिए, बस मिनिमम साठ, लेकिन वो भी कई जगहों पे वो चीजें नहीं हो पाई। समझा गया? उन राज्यों को यूपी बिहार से सीखना चाहिए। बहुत ज्यादा जनसंख्या हो गई उत्तर प्रदेश। अब खुद यूपी बिहार की, अब बताइए बिहार की जनसंख्या, रूस की जनसंख्या कितना है? ये लोग लोग वहां पे, वहां पे एजुकेशन सिस्टम बहुत ज्यादा है। वहां पे कोई भी एजुकेटेड लोग, जनसंख्या कंट्रोल करने का एक रास्ता महिलाओं को शिक्षित करना, अदरवाइज में चिल्लाते रह जाइए, जनसंख्या कंट्रोल नहीं हो। एक पढ़ी लिखी महिला जो है ओकरा से उ कबो चार पांच गो लड़का, ओकर ओकर पति कहेगा पांच गो लड़का, कहते तोरे बदल देता हूँ। <laughs> फैक्ट्री समझा रहे हमको।
तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है महिला शिक्षा। अगर महिला शिक्षित हो जाए तो बच्चे को जन्म तो अल्टीमेट वही दे रही है ना। वहाँ पे उसी के हाथ में पूरे बच्चे को पूरे नौ महीने तक पूरे अपने पेट में पालना, उसकी स्वास्थ्य का ध्यान रखना, सब चीज़ उसी के हाथ में ना। उसी को लोग शिक्षित नहीं करते। जिस दिन वो शिक्षित हो गई, फिर जनसंख्या कंट्रोल में कोई दिक्कतें नहीं आएगा, फिर जनसंख्या एकदम स्टेबल हो जाएगी। हालाँकि भारत की जनसंख्या की जो समस्या है, वो फ्यूचर समस्या नहीं है। जो बढ़ी हुई जनसंख्या है ना, ये समस्या। हमारे यहाँ फर्टिलिटी रेट 2.7 है, माने ढाई है, स्टेबल माना जाता है इसको। इससे नीचे गया ना तो आने वाले 20 सालों में हमारे यहाँ केवल बूढ़े की संख्या बच जाएगी, युवाओं की कमी हो जाएगी। चाइना बड़ी नियम बनाया था, कूले बूढ़े बचबे किया है सुबह। <laughs> वन चाइना पॉलिसी लाया था ना, कुल बूढ़े बचबे किया है वहाँ पर। तो वह अभी उसने क्या कर दिया, टू चाइना पॉलिसी, माने दो मतलब दो बच्चे स्पेशल कंडीशन में उसने तीन भी अलाउ किया है, बट ऐसे नॉर्मल में कितना है, दो ही है। कौन जी? मतलब समझिए, अभी हम लोग के लिए जो जनसंख्या है, आप पढ़े लिखे हैं, अभी हमारे लिए फ्यूचर वाली समस्या नहीं है, बढ़ी हुई जनसंख्या है जो, वो समस्या। अब वो समस्या क्यों है? क्योंकि हम लोगों का एजुकेशन सिस्टम उतना अच्छा नहीं है। पूरी दुनिया में फैक्ट्री चल रही है, पूरी दुनिया में काम हो रहा है, पूरी दुनिया में वर्कर की जरूरत है। हमारे यहाँ फैक्ट्री नहीं है, बिहार में नहीं है, अमेरिका कनाडा है तो नहीं कि नहीं। हमारे यहाँ का स्किल्ड वर्कर जाएगा तो ओकरा पते नहीं है कि मतलब गाँव का मजदूर है, उतना अच्छा से इंग्लिश नहीं जान पाता, या फिर उसको नट बोल्ट कसेगा तो उसको उतना टेक्निकल आइडिया नहीं है कैसे कसा जाता है। इतना मोट, इतना मोटा मान के चलिए वो है स्क्रू है, उसमें कसना है तो एक को करके कसेगा, उसके लिए बेल्ट आता है, रख के बेल्ट में पहना के खींच देता है सब पटाख। तो उसकी एक टेक्निकल ट्रेनिंग दे दो। जैसे मान के चलिए ट्रैक्टर की फैक्ट्री है तो आपको एक टेक्निकल ट्रेनिंग दीजिए, ट्रैक्टर में कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट लगता है। ट्रैक्टर वाला स्कूटी में तो लगेगा नहीं, अब वो उसका अंग्रेजी जान जाएगा, लिमिटेड है, ये ये है, ये है, खूब ज्यादा ट्रेनिंग दे दीजिए। और एक जगह ट्रेनिंग सेंटर हर जिला जिला में मोदी जी खुलवा के कुल पैसा लुटवा दिए। एक जगह ट्रेनिंग सेंटर, जैसे बिहार में सीखना है तो दो तीन जगह दे दो, भागलपुर या पटना, इस टाइप का। अब किसी को भी ट्रैक्टर के लिए ट्रेनिंग लेना, यहाँ आके ट्रेनिंग लो पूरा, कोई सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट नहीं, ना तो सब सर्टिफिकेट बेचेगा सब। आके ट्रेनिंग लो छह महीना यहाँ से, जाओ यहाँ पे खूब बढ़िया से। दुनिया में कोनो कंपनी ट्रैक्टर बनाएगी, कहाँ से उठा लो भाई, बिहार यूपी से उठा लो, एग्जाम लो बढ़िया से, पूछेगा वो छह महीना ट्रैक्टर का हर एक क्लच गियर सब देख ले वहां पे, फटाफट करेगा तो जॉब मिल जाएगी। पूरी दुनिया से यूपी बिहार की जनसंख्या जो है जॉब छीन सकती है, पूरी दुनिया से। लेकिन ये हैं लोग ना, क्या कहिएगा ये लोग को, अपने दुनिया बसैले है उस।
तो ये कर सकते हैं हम लोग। चाइना ने इसी को डोमिनेट किया, लेकिन चाइनीज़ वर्कर को कोई रखना नहीं चाहता। चाइनीज़ वर्कर सबसे मेहनती होता है। सुबह सात बजे उनकी ड्यूटी का टाइम शुरू होता है। हम लोग के यहाँ वर्कर का नौ बजे, और खैनी बनाते बनाते साढ़े नौ कर देगा। चलो मिश्रा जी, काम कर तो चलो। उसका वर्कर चालू होता है सुबह सात बजे से, और सात बजे से काम करके वो बारह बजे तक काम को ओवर करके सो जाते हैं सर खाना पीना खा के। फिर तीन बजे उठेगा, तीन घंटा का और फिर तीन बजे से लेके आठ बजे तक। बहुत ज़बरदस्त काम करता है सर। आदमी से काम कैसे लेना है, ये चाइना वाला जानता है। तो चाइनीज़ वर्कर को विदेश के लोग उतना पसंद नहीं करते, जिसके दो रीजन है। एक, ससुरन को इंग्लिश तनको नहीं आता है। दूसरा, उनकी भाषा पूरी दुनिया को नहीं आती है। इंडिया वाला थोड़ा बहुत इंग्लिश बोल लेता है, नहीं बोल लेता है। कोई गोइंग मतलब जैतुरे। थोड़ा बहुत जान जाता है, बट चाइनीज़ थोड़ा भी नहीं जानते हैं सर। आप खुद सोचिए, चाइना का जो ब्रिगेडियर आता है, अधिकारी जो ब्रिगेडियर होता है, वो अपने साथ ट्रांसलेटर लेके घूमता है। गलवान घाटी में आया था, क्या क्यों बोल रहा था, उसका ट्रांसलेटर कैप्टन को इंग्लिश में बता रहा था, कन्वर्ट करके कि my colonel want to say that this is Chinese area. तो हम लोग के उधर से सेना में बिहार रेजिमेंट के एगो लेफ्टिनेंट थे, ब्रिगेडियर से तो बहुत ही नीचे होता है, लेफ्टिनेंट का प्रमोशन होगा तो captain, major, lieutenant colonel, colonel, उसके बाद ब्रिगेडियर। उन्होंने कहा कि this is Chinese area, what are you saying bloody bastard, this is Indian area. तो ट्रांसलेटर वह केंगन कहेगा अपने सीनियर को कि आपको बास्टर्ड कह रहा, he is saying that this is Indian area, तो वो कह रहा कुछ और बोला था इसमें। <laughs> चाइनीज़ वर्कर को थोड़ा भी इंग्लिश नहीं आती है, पहली समस्या। दूसरा, ये ससुरे जहाँ रहेंगे वहाँ चमगादड़, घोड़ा, भैंस कुछ खा जाएगा, तो इसके साथ रहने वाला इंसान डरता है कि कहीं हम बीमार पड़ेंगे हमरे खा जाएगा। <laughs> तो विदेश में इस सब का उतना वैल्यू नहीं दिया जाता। और पाकिस्तानी वर्कर भी होते हैं, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान का लगभग लगभग जो ज्योग्राफिकल बनावट है सेम है, बट उनको कोई रखता नहीं है, मार करने में सबसे आगे। एक गाँव का दो आदमी अगर सऊदी में काम करेगा और गाँव में मार हुआ तो वो मार कर लेगा वो, तो अब्बा का है मर लो रे हमारी चाचा के। अरे भाई वो कंपनी वाला क्या करे, तुम्हारे गाँव में मार हुआ है तो वहां मार कर लेगा वहां। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा वर्कर्स को वैल्यू दिया जाता है इंडिया के। इनमें एक ही खराबी देखी जाती है, स्ट्राइक बड़ी तेज करता है, हमारी मांगे पूरी करूं, एक यही खराबी हो जाती है इन लोग में, बाकी सब चीज ठीक रहता है। हालाँकि जो जायज मांगे हैं वो मानना चाहिए, समझा गया कि नहीं। लेकिन जब भी कभी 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 क्या हो जाता है ना, इसके चक्कर में कोनो नेतागिरी करने लगता है, ये खराबी हो जाती है। जैसे हम ही को देखिए, जो प्रोटेस्ट हुआ, बात मान लिया गया, हम हट गए, बीच में को बराए बोलने क्या ही हुआ है हुआ, लेकिन कई को फौंकता है सब, समझ में गया कि नहीं? तो ये प्रोटेस्ट वगैरह वाली चीजें बहुत हद तक नहीं होती है। तो ये इंडिया में जो जनसंख्या का समस्या है ये उतनी भी बड़ी नहीं है जितना इन लोगों ने बना के रखा है इन लोगों ने।
<laughs> इनकी मैक्सिमम संख्या कितनी हो सकती है? आगे बढ़े। कितना है मैक्सिमम? इसमें कहा गया है कि विधान परिषद की संख्या जो मैक्सिमम हो सकती है, वो विधानसभा के कुल सीटों के एक तिहाई से ज़्यादा नहीं हो सकती। ये तो डायरेक्ट बोला ही नहीं, ये तो पूरा डिपेंड कर दिया इस पर। अगर मान के चलिए कि विधानसभा, जैसे बिहार में दो सौ तिहत्तर है, मान के चलिए 300 कैलकुलेशन में इजी रहेगा 300 तो मैक्सिमम कितना हो सकता था? मैक्सिमम कितना हो सकता है? 500 मैक्सिमम कितना हो सकता है? अरे विधानसभा मैक्सिमम कितना होता है? पाँच। लेकिन इस कंडीशन में विधान परिषद मैक्सिमम 100 अगर ये 300 है 300 में तीन का भाग देंगे तो 100 तो विधान परिषद की जो संख्या है, विधान परिषद की संख्या, वो डिपेंड करती है विधानसभा के संग। और ये जो संख्या है, ये मैक्सिमम बता रही है। मैक्सिमम से कम हो सकता है, मैक्सिमम से ज़्यादा नहीं होना। इसमें तो मिनिमम 60 है, बट 60 से भी कम हो जाता है। समझ में आ गया कि नहीं? विधानसभा, विधान परिषद की सीटों की संख्या। अधिकतम सबसे ज़्यादा विधानसभा कहाँ है? यूपी में यूपी में है। बिहार में? दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर। अब देखते हैं, हाँ, दो सौ तिहत्तर नहीं है, तैतालीस है। ओहो, दो सौ तिहत्तर बोल दिए हैं। अरे ये वाला तिहत्तर देखो, बोलो। अब बताते हैं, समझने बकलोलवा आगवा पूछते रहता है बैल। दो सौ तिहत्तर था, बताया तो कौन वाला तिहत्तर? <laughs> वो गलती बोल दिए वहाँ पे। विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव कैसे होता है? विधानसभा का, ये जनसंख्या पर भी ये चीजें डिपेंड करती है। अब ये सी चीजें कैसी है? जनता डायरेक्ट चुनती है किसे? विधान सभा को। बिहार में टोटल दो सौ तो यूपी में, बिहार में विधान परिषद है या नहीं है? कितने सीटें हैं? पचहत्तर। क्या इन पचहत्तर का चुनाव डायरेक्ट जनता करेगी? डायरेक्ट जनता इसका चुनाव नहीं करती। किसी को कोई दिक्कत नहीं। एक पहले सूचना दे देते हैं इकोनॉमिक्स के बैच का। इसको दस बार इसे बोलते हैं ना तभी खुलता है। हाँ आज थर्सडे जी, तो हमारा में थर्सडे बता रहा है। इसको हमको बदलने का मन ही नहीं करता मोबाइल। तीन मार्च 2022 लिखना पड़ेगा।
इकोनॉमिक्स। अरे गधा, नौ नौ एम कौन सी लिखल है? ये क्या लिखा हुआ है? कर टाइम लिख दीजिए। <laughs> तीन मार्च को आपका क्या स्टार्ट हो जाएगा? इकोनॉमिक्स स्टार्ट हो जाएगा। किसी को कोई दिक्कत है? हाँ? अच्छा सीएचएसएल कितने लड़कों ने एसएससी एलडीसी यानी सीएचएसएल का फॉर्म भरा? आप लोग का भी जो टारगेट बैच होगा सीएचएसएल का, नहीं, उसमें तो एक हाँ? अभी फ़िलहाल तो सीएचएसएल का ही रहेगा। फ़िलहाल जस्ट अब उसके बाद अभी उसके बाद आदमी सीजीएल के लिए देगा। अभी सीएचएसएल का। सीएचएसएल यानी एलडीसी नाम कोई को लेकर नया नया फॉर्म भर के गाँव से आता है, वो कहता है, हम एलडीसी भर लो सीएचएसएल थोड़े ना। <laughs> कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल जो होता है सीएचएसएल जिसे एलडीसी कहते हैं, वो उसका भी क्लास आपका चालू होगा तीन मार्च से। उसकी टाइमिंग हम आपको मंडे को बताएँगे। दोनों होगा, बोलो। हाँ हाँ। कौन हटाना पड़ा? मैंने विधान परिषद को ही हटा देना। तो आप नहीं आए थे? कल आए थे आप? हाँ? तो कल हम आपको ना बताए थे कि अगर विधान परिषद को हटाना है तो उस राज्य के विधानसभा से प्रस्ताव पारित करके संसद को। अरे गधा, ये बता तुम खुद सोच, बिहार की विधानसभा कैसे हटा सकती है यूपी के विधानसभा, विधान परिषद को? बिहार अपना कहेगा कि आप हमारा हटाइए, यूपी अपना कहेगा हमारा हटाइए, एक बार में कि सबका नहीं हटा सकते। गजब ही सोचता है। देश है, घर थोड़े है तुम्हारा। समझ में गया? तीन मास से सी एच एस एल भी है। टाइमिंग हम आपको बता देंगे मंडे को। तीन मार्च, बोलते रहो क्वेश्चन। इसमें ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों रहेगा। इसका फ़ी और टाइमिंग दोनों बता देंगे आपको मंडे को। फ़ी के लिए गधा कहीं का, तुम लोग घोंचुए रे। तुमको फ़ी के लिए अगर हमारे पास सोचना पड़े तो तुम तुम एक बार दिल्ली घूम के आओ। लाख डेढ़ लाख रुपया जब दे के आएगा ना, मन ठंडा जाएगा यहाँ पे। जिनको भारत, हम क्या कहते हैं, जिसको फ़ी हमारा ज़्यादा लगता है, वो एक बार दिल्ली जाए, और जिसको भारत में दिक्कत होता है, एक बार अफ़गानिस्तान जाए। <laughs> समझ में आ गया कि नहीं आ गया? फ़ी के लिए कोई बहुत बड़ा इशू नहीं रहता है। क्या तुम समझ रहे हो? छाता। कैसे बाल बनाया रे तुम?
अब इसके बाद आपका बैच, देखिए एक और बैच आएगा मार्च में ही, ये वाला स्टेबल हो जाए जब तक, एक हफ़्ता में स्टेबल हो जाता है तो आपका आप वो केमिस्ट्री है और एक इंडियन मैप। मार्च में ही केमिस्ट्री और इंडियन मैप आ जाएगा। टोटल मार्च में चार बैच है, इकोनॉमिक्स, केमिस्ट्री, इंडियन मैप और सीएचएसएल। उसके बाद का चीज़ें मार्च के बाद अप्रैल में। इधर आदमी, इधर क्लास डिस्टर्ब ना हो जाता है बहुत ज़्यादा, कोरोना बीच में कूद गया ससुरा, यहाँ पर डिस्टर्ब हो गया। अब आगे का क्लास हम सम, कल समझेंगे।